एंजाइम ऐसे प्रोटिन अणू होते हैं जो कोशिका में होने वाली रसायनिक अभिक्रिया को गती प्रदान कराते हैं एंजाइम पर विशिस्ट रीजन पाय जाते हैं जिनने हम एक्टिव साइट कहते हैं यहां पर एंजाइम की क्रियाविधी होती है मॉलिक्यूल एंजाइम की एक्टिव साइट से जुड़कर क्रिया करते हैं एंजाइम का कार्य सबस्टेट को विबिन प्रकार के उत्पादों में रसायनिक अभिक्रिया द्वारा बदलना होता है जब हमें उत्पाद प्राप्त हो जाता है तो एंजाइम मुक्त हो जाता है तथा दूसरे सबस्टेट से वह जुड़कर कारे करता है सबस्टेट को एंजाइम की एक्टिव साइड पर ऐसे फिट होना चाहिए जैसे चाबी ताले में होती है इस वज़े से कई एंजाइम केवल एक सबस्टेट से जुड़कर ही कारिक कर सकते हैं एक्टिव साइड में थोड़े से चेंज आने के कारण ये सबस्टेट से और अधिक कुशलता से जुड़ती है इसे हम Induced Fit Model कहते हैं एंजाइम इस मामुली से परिवर्तन से सबस्टेट उससे उच्चतम दक्षता से जुड़ता है तथा सभी एंजाइम में Optimal Environmental Condition होती है जो उसकी एंजाइम Activity से सम्मंदित होती है Environmental Condition जैसे pH, Temperature अगर Condition कम Optimal होती है तो एंजाइम की सबस्टेट से जुड़ने तथा कारे करने की दक्षता घड़ जाती है ये एंजाइम को 3D शेप में भी चेंज ला सकती है तथा इस प्रक्रिया को हम Denaturation कहते हैं